हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco M4 5G phone में आप लोग slow internet problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Poco M4 5G phone है गाइस और उसमें जो है आप लोगों का इंटरनेट बहुत ही स्लो हो रहा है, यूट्यूब को ओपन कर रहे हो फिर भी बहुत स्लो नेट यहाँ पर आप लोग आपके फ़ोन में देखने को मिल रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा guys, SIM cards and mobile networks का। तो इस ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ देख सकते हैं दो सिम यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमको। तो जिस भी सिम में आप लोगों को slow internet problem देखने को मिल रहा है आप लोगों को उस सिम पे क्लिक कर देना है। तो मेरे फ़ोन में फ़िलहाल एक ही सिम है, आप लोग देख सकते हो। तो मैं इस एक ही सिम में क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस एक्सेस पॉइंट नेम्स का, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो। तो इस एक्सेस पॉइंट नेम्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर एकदम नीचे देख सकते हैं रीसेट लिखा हुआ है, तो यहाँ पर से हमें रीसेट कर देना है। तो यहाँ पर हम रीसेट पे क्लिक कर देंगे। रीसेट पे क्लिक करते ही आपका जो ए पी एन सेटिंग है वो कम्प्लीटली रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद आपका जो slow internet problem है वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद भी अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है गाइस तो आप लोग और क्या कर सकते हो सेटिंग्स में से, तो मैं ये भी आप लोगों को बता देता हूँ। उसके बाद जो है आप लोगों को फिर से सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस कनेक्शन एंड शेयरिंग का, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो। तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे एक ऑप्शन होगा guys reset WiFi mobile networks and Bluetooth का, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है रीसेट सेटिंग्स। तो यहाँ पर से अगर हम रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करके रीसेट कर देंगे तो क्या क्या रीसेट होगा ये भी आप लोग जान लीजिए। जैसे कि हमारा वाईफाई रीसेट हो जाएगा, मोबाइल डाटा रीसेट हो जाएगा और ब्लूटूथ भी रीसेट हो जाएगा। तो यहाँ पर से हम रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपने फ़ोन का पासवर्ड डाल देना है। डालने के बाद नीचे देख सकते हैं ओके का ऑप्शन आया है, ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर जो आप लोगों का नेटवर्क सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगा और नेटवर्क सेटिंग रीसेट होने के बाद आपका जो slow internet problem है वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर SIM cards and mobile networks के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ऑप्शन है डाटा कार्ड का। तो मेरे फ़ोन में ये ऑप्शन ऑफ है गाइस, क्योंकि मेरे फ़ोन में एक ही सिम है। तो अगर आपके फ़ोन में फ़ोन में जो है दो सिम लगे होंगे तो आप लोगों का ये ऑप्शन ऑन रहेगा। तो इसको आप लोगों को अच्छी तरीके से चेक कर लेना है गाइस। यहाँ पर भी वन लिखा है और यहाँ पर टू लिखा है, तो ऊपर में भी वन लिखा है और टू लिखा है। तो इस डाटा कार्ड को आप लोगों को चेक कर लेना है कि इस डाटा कार्ड जो है वो किस सिम पे सेट है। तो अगर आपके फ़ोन में दो सिम है, एक सिम में रिचार्ज है और दूसरे सिम में नहीं है, तो अगर ये डाटा कार्ड का जो ऑप्शन है वो अगर रिचार्ज जो जहाँ पर नहीं है उसमें सेट होगा तो आपके फ़ोन में slow internet problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को इस ऑप्शन को वहाँ पर सेट करना है जहाँ पर आप लोगों का रिचार्ज और नेट दोनों ही हो। तो आप लोगों को इसको वहाँ पर से सेट कर लेना है। सेट करने के बाद आपका जो slow internet problem है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को प्ले स्टोर पे क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर की तरफ देख सकते हैं जीमेल का प्रोफाइल देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, तो इस सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन देख सकते हैं नेटवर्क प्रेफरेंस लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बीच वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो ऑटो अपडेट ऐप्स लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में जो है ऊपर के दो ऑप्शन में सेट है, जैसे कि ओवर एनी नेटवर्क्स और ओवर वाईफाई ओनली पे, तो इन दोनों में से सेट होने से क्या होगा गाइस, जब भी आपका फ़ोन में डाटा ऑन होगा या वाईफाई के साथ कनेक्ट होगा आपका फ़ोन, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में एप्लीकेशन अपडेट होते रहेंगे। तो जब बैकग्राउंड में एप्लीकेशन अपडेट होगा तब भी जो है आप लोगों को slow internet problem देखने को मिल जाएगा। तो इसको ऑफ करने के लिए एकदम लास्ट वाला ऑप्शन देख सकते हो, डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। अभी जो है बैकग्राउंड में हमारे फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन अपडेट नहीं होगा और आपका जो slow internet problem है वो भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो, उसके बाद कुछ छोटे मोटे टिप्स कर सकते हो, जैसे कि अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर सकते हो, अपने सिम को जो है उसको निकाल के फिर से लगा सकते हो। अगर आपका सिम सिम वन पे है तो टू पे लगा सकते हो, टू पे है तो वन पे लगा सकते हो। तो ये सब करने से भी आपका जो slow internet problem है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके आप लोग अपने Poco M four five G phone में slow internet problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।